जय मां भद्रकाली, जय मां चामुंडा, जय। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, सब लोग आपको धोखा दे सकते हैं, पर यह एक औरत कभी आपको धोखा नहीं देगी। नाम जानकर खुशी से झूमने लगेंगे। ये राज सबसे छुपाकर देखना, क्योंकि ये औरत आपकी जिंदगी में आपके सबसे करीब है। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे। आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। इससे हमें बहुत उम्मीदें हैं, आने वाले समय में बहुत कुछ करना चाहते हैं। हमारे मन में बहुत कुछ बसा हुआ है, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, यहां मेहनत करूंगा। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है हमारी योजनाएं रद्द हो जाती हैं, हमारी कल्पनाएं बिखर जाती हैं। हमें कभी वह नहीं मिला जो हमने मन से सोचा हो या हमने जिसका प्लान बनाया हो। तो सबसे पहली और गंभीर बात यह है कि आप बहुत ज्यादा आगे का ना सोचें, बहुत ज्यादा भविष्य का। आप ना सोचे कि मैं यह करूंगा, वह करूंगा। जो वर्तमान चल रहा है उसे अपने हिसाब से जीने की कोशिश करिए। जो वर्तमान चल रहा है उसे अपने हिसाब से बनाने की कोशिश करिए, क्योंकि आप न तो अतीत को बदल सकते हैं, न भविष्य के साथ छेड़खानी कर सकते हैं। आप बस अपने वर्तमान में जी सकते हैं। अब होता क्या है, आप बहुत ज्यादा भविष्य की कल्पनाएं बनाने लगते हैं, कल्पनाओं की दुनिया में जीने लगते हैं। अपने आसपास वाले लोगों को बताते हैं कि एक दिन मैं ये करूंगा, वो करूंगा, मैं इतना पैसा यहां लगाने वाला हूं, ये काम धंधा खोलने वाला हूं, या फिर जो भी आपका गुप्त राज हो। अब आपने ऐसे व्यक्ति को बता दिया है जो व्यक्ति कभी नहीं चाहता कि आप जीवन में सफल हो। आपने ऐसे व्यक्ति को अपना सीक्रेट बता दिया है जो कि उसे सार्वजनिक भी कर सकता है। आपको गिराने के लिए वह कुछ भी कर सकता है। वह आपके सामने मीठे बोल बोलता है ताकि आप अपनी बातें उसे बताते रहें, और आप भी मूर्खों की तरह हमेशा ऐसा करते हैं, और वही इंसान आपकी सात पीढ़ियों का दुश्मन है। ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि जहां पुण्य है वहां पाप भी है, जहां सकारात्मकता है वहां नकारात्मकता भी है। उसी प्रकार से जहां मित्र है वहां शत्रु भी है। अब मित्र के रूप में जब शत्रु कोई आ जाए तो फिर तो इंसान का बेड़ा गर्क हो जाता है। जब अपनों के ही बीच कोई अपना ही हमारा दुश्मन बन जाए तो वह पिक्चर उलझ जाती है। तो हम समय रहते आपको सावधान करने आ गए हैं, हम समय रहते आपको उसका नाम बताने आ गए हैं, और अगर आज वीडियो को अंत तक देख लिया तो उसका नाम आपकी आंखों के सामने होगा। आपको विश्वास नहीं होगा कि जिस व्यक्ति को मैं इतने सारे राज बता रहा था, क्या वही सबसे बड़ा दगाबाज है? क्या वही मेरे लिए आस्तीन का सांप है? ध्यान से वीडियो को देखिएगा।
दोस्तों, जीवन की सच्चाई बस इतनी सी है। यहां हमें हर उस व्यक्ति ने धोखा दिया है जिस पर हमने आंख मूंद कर भरोसा किया है, क्योंकि भरोसा एक बात जरूर है कि देता कोई अपना ही है और हमेशा भरोसा अपने वालों से ही टूटता है। कोशिश आपको यही करनी है कि आप सोमनी में गुंडे बनकर काम करें, अर्थात अपने कामों को अपने तरीके से करें, न तो किसी के साथ शेयर करें, न तो किसी को उसके बारे में बताएं। अब उस व्यक्ति का नाम अगर हम आपको बताएं तो सुनकर आपके भी कहीं होश उड़ जाए। दोस्तों, उस व्यक्ति का नाम आज हम आपको बताकर ही रहेंगे। उस व्यक्ति का नाम शुरू होता है स अक्षर से, जो कि कुंभ राशि की शुरुआत है। अगर आप भी अपने जीवन काल में एस नाम वाले लोगों से जुड़े हुए हैं, बहुत ज्यादा ही क्लोजनेस है, तो सतर्क रहिएगा, सावधान रहिएगा, क्योंकि गड़बड़ यहां पर होने वाली है। जो बीएस वर्ड वाले लोग हैं, एस अक्षर वाले लोग हैं, उनसे आपको भयंकर खतरा बन रहा है। बहुत ज्यादा आपको उनसे सचेत रहना है, सतर्क रहना है, क्योंकि ये जो दुनिया है ये हमेशा उन्हीं लोगों को जोड़ती है जो दोगले होते हैं और उन लोगों का त्याग कर देती है जो अच्छे होते हैं, आपका अच्छा चाहते हैं। आखिर ऐसा क्यों? क्योंकि जो इंसान बुरा होता है वो हर वक्त आपकी तारीफ करता रहता है, आपके तलवे चाटता रहता है, आपकी बातों में हां में हां मिला करता है, और ये इंसान को पसंद आता है तो वो उससे जुड़ा रहता है। लेकिन जो आपका अच्छा मित्र होगा वो हमेशा आपकी कमियों पर आपको टोकता रहेगा, गलत कर्म करने से आपको बचाता रहेगा और बार बार आपको ये एहसास दिलाता रहेगा कि सत्य का साथ दो, अच्छे काम करो। और ये चीजें हर इंसान को इरिटेट करने लगती है, तो अच्छे इंसानों का साथ छोड़ देते हैं। तो हमारा आपसे यही अनुरोध है कि जीवन में अच्छे मित्रों का साथ बिल्कुल भी मत छोड़िए, क्योंकि दोस्तों कहते हैं कोई अच्छी किताब अगर आपको मिल जाए तो आपके मित्र के बराबर होती है, लेकिन अगर आपको एक अच्छा मित्र मिल जाए तो वो पूरे पुस्तकालय के बराबर होता है। तो एक अच्छे मित्र का त्याग मत करिए, बुरे लोगों से बचकर रहिए जो आपके साथ रेडियो के दुश्मन हैं। आज के जमाने में देखा गया है कि लोग बहुत ज्यादा बिजी हो गए हैं, बहुत ज्यादा व्यस्त हो गए हैं। अब अपने बहुत सारे काम जो है वह खुद से नहीं कर पाते। जैसे कि घर में खाना बनाने वाली बाई आ गई है, बच्चों को संभालने वाली आया आ गई है, या फिर अगर कोई एक्स्ट्रा दुकान है, एक्स्ट्रा शॉप है, अतिरिक्त शॉप है, उसे संभालने के लिए नौकर चाकर रख लिए हैं। अन्य और कोई काम चल रहा है, उसे कोई और संभाल रहा है। और इंसान है कि एक बार भी न तो बच्चों पर नजर रख रहा है, न माता पिता पर नजर रख रहा है, न उन लोगों पर नजर रख रहा है जो उसकी दुकान संभाल रहे हैं। और यही पर सबसे बड़ी चोट इंसान के साथ होती है, यही पर सबसे बड़ी गद्दारी इंसान के साथ होती है।
देखिए, आप काम बढ़ाई है क्योंकि अतिरिक्त आय के स्रोत ही आपको बड़ा आदमी बनाएंगे, लेकिन उस चक्कर में आप लोगों पर बहुत ज्यादा भरोसा न करने लगे। हो सकता है घर में रहने वाले जिन्हें आपने घर में पनाह दी है, वही आपके लिए आगे चलकर बहुत बड़ी बर्बादी का कारण बन जाए। वही नौकर जिस पर आप आंख मूंद कर भरोसा कर रहे हैं और अपनी दुकान को उसके हवाले कर दिया, कहीं वही आपकी पीठ में खंजर न घोंप दे। अक्सर ऐसा ही हुआ है, जिस पर भी हमने भरोसा किया है उसने अपनी औकात जरूर दिखाई है। तो हमारा आपसे कहना सिर्फ इतना है कि लोगों पर हद से ज्यादा भरोसा बिल्कुल भी न करें, क्योंकि अपने ही डसते हैं और ऐसा डसते हैं कि इंसान पानी तक नहीं मांगता। नौकरी में पदोन्नति की संभावनाएं हैं, लेकिन साथ ही साथ स्थान भी बदला जा सकता है, तो वहां थोड़ा सतर्क रहें, वाहन थोड़ा बचकर रहें और कोशिश आपको यही करनी है कि बातों का बुरा आपको ज्यादा न लगे। आप बातें दिल में लेकर बैठेंगे तो आपका मन उधर उधर जाएगा। आप अगर बातों को इग्नोर करना सीखेंगे तो जिंदगी में बहुत कुछ कर पाएंगे, बहुत कुछ ला पाएंगे और बहुत कुछ अच्छे दिनों को भी आप जी पाएंगे। साथ ही साथ बेरोजगार लोगों को हमारा यही कहना है कि प्रयासों में थोड़ी कमी देखी जा रही है, क्योंकि एक प्रयास, दो प्रयास, तीन प्रयास में जब आप सफल हो जाते हैं तो आपका मनोबल गिर जाता है कि अब मैं मेहनत नहीं करूंगा। लेकिन वास्तविकता में आपकी मेहनत की ही परीक्षा चल रही है और मेहनत करने से हार मान लेंगे तो आगे बड़ा परिणाम कैसे प्राप्त करेंगे। आगे जब आप सफल हो जाएंगे तभी तो स्ट्रगल के दिन आपको याद आएंगे और इन्हें आपको खूबसूरत बनाना है। यूं आलस्य में अपने समय को नहीं बर्बाद करना है। अब दो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, अगर आप भी ध्यान से सुनेंगे तो बहुत सारा फायदा आपका हो ही जाएगा। सबसे पहला उपाय दोस्तों जो है, सोमवार का सोमवार का दिन हर किसी को पसंद होता है, क्योंकि देवाधिदेव महादेव के भक्त यहां पर बहुत सारे हैं। सोमवार की शाम को यानी प्रदोष काल में छह से ज़्यादा आठ बजे के बीच आपको शिव मंदिर जाना है। एक शुद्ध देसी गाय के घी का दीपक लेकर अपने साथ थोड़े बहुत काले तिल रख लीजिएगा, क्योंकि इस उपाय में यह भी काम आने वाले हैं। शिव मंदिर में जाइए, भोले बाबा को प्रणाम करिए, तीन ताली बजाई, बम बम भोले कहिए और उसके बाद दीपक आपको प्रज्वलित करना है शिवलिंग के पास में। लेकिन उसके अंदर जो घी का दीपक आप बनाकर लाए थे उसके अंदर थोड़े बहुत काले तिल डाल देने हैं। बहुत जबरदस्त उपाय है, करके देखिए, लाभ आपको जरूर होगा। अब अगला उपाय है दोस्तों बेलपत्री का। बेलपत्री तो हमारे आसपास हमें कहीं ना कहीं से मिल ही जाती है। आपको करना बस इतना है कि जितनी आपकी संख्या में आपके पास बेलपत्र है, चाहे एक है, चाहे सात है, चाहे ग्यारह है, इक्यावन है, एक सौ आठ है, आपको उन्हें धोना है अच्छी तरह से और उन पर चंदन से प्रभु श्री राम का नाम लिखना है। इसके बाद एक एक करके शिवलिंग पर अपनी मनोकामना बोलते हुए चढ़ाना है। बहुत जल्द आपका काम बनेगा।
हमें कोशिश करनी है कि हमारे हाथों कोई गलती न हो, जैसे कि हमारे हाथों किसी का दिल न दुखे, किसी के भी ईमान को ठेस न पहुंचे, किसी की आत्मा को न दुखाएं, साथ ही साथ किसी की नजरों में हम बुरे न बने। इसके पहले जो हुआ सो हुआ। आपको ऐसा लगता है सामने वाले को आपसे भगवान ने ज्यादा दिया है, जितना उसके भाग्य में है उसको मिलेगा, जितना आपके भाग्य में आपको मिलेगा। अपने से नीचे लोगों को जब आप देखेंगे कि उनके पास तो वो भी नहीं है जो मेरे पास है, तब जाकर आपको इस बात का अंदाजा होगा। यह बात ध्यान रखिएगा। विद्यार्थियों को किसी भी सूरत में पढ़ाई में अपना मन लगाना ही होगा, क्योंकि गलत संगत की संभावना यहां पर नजर आ रही है और हमारी भविष्यवाणी यही कहती है कि गलत संगत के कारण आपकी जिंदगी में उथल-पुथल मच सकती है, दिक्कत आ सकती है, बिजनेस में लाभ की स्थिति अचानक बन सकती है, लेकिन थोड़ा सा सावधान आपको रहना होगा, क्योंकि जहां लाभ है वहां कुछ समय बाद हानि न बन जाए। कुछ लोग आपके ऊपर नजर रखे हुए हैं, गुप्त शत्रुओं से सावधान रहिएगा, वह आपकी योजनाओं को लीक कर सकते हैं। आपके लिए कुछ सफलता तो कुछ चुनौतियां लेकर दिसंबर का अंतिम दौर आ रहा है। अचानक से कुछ परेशानियां आएंगी और अपने अनुभव से जैसे ही आप उसको मिटाएंगे वैसे ही आपके जीवन साथी की तबीयत खराब हो जाएगी। थोड़ा सा सावधान रहिएगा। अब इन सब का नतीजा क्या निकलेगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि परिस्थितियां इंसान को बहुत ज्यादा तनाव दे देती है, तो आपको तुरंत ही मंदिर में जाकर के बैठ जाना है। अपने आसपास कहीं भी मंदिर हो तो शांति पाठ में एकदम बैठ जाइए, आपको बहुत सुकून मिलेगा और आगे इन समस्याओं से निकलने का रास्ता भी आपको जरूर प्राप्त होगा। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं, जितने भी सरकारी अधिकारी हैं वे ध्यान दीजिएगा। वरिष्ठ अधिकारी जो आपके ऊपर वाले हैं उनकी नजर आपके ऊपर बनी हुई है। किसी निर्णय को लेकर मतभेद की स्थिति भी बन सकती है, तो आप थोड़े सावधान रहें। विद्यार्थी समय का ध्यान रखें, समय कम और काम अधिक, इसे न भूलें, क्योंकि कई बार हम सोचते हैं कि पढ़ाई को कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, नरसों कर लेंगे, लेकिन जो टालने की प्रवृत्ति रखता है वह जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाता। एक बात जिंदगी में हमेशा ध्यान रखिएगा, जिस प्रकार से पतझड़ के बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते, उसी प्रकार से संघर्ष के बिना, समस्याओं के बिना, चुनौतियों के बिना जीवन में अच्छे दिन नहीं आते। अगर आपके जीवन में बहुत ज्यादा संघर्ष चल रहा है तो आपको सिर्फ और सिर्फ यही सोचना है कि अब मेरे भी अच्छे दिन आने वाले हैं, भगवान मेरे लिए भी कुछ अच्छा जरूर करेंगे। साथ ही साथ धन की कमी इस दौरान दूर होगी। कमी यदि दूर नहीं भी हुई तो आपके कोई काम धन की वजह से रुकेंगे नहीं।
हम अगर भगवान के भक्त हैं तो भगवान हमारे सभी काम सही ढंग से पूरे करवा देते हैं, ये हमने देखा है। तो अगर पैसों की जरूरत लगेगी भी और पैसा नहीं भी होगा तो कहीं ना कहीं से व्यवस्था हो ही जाएगी। ये बहुत बढ़िया बात है। भगवान का आशीर्वाद आपके साथ है। आपको बस इतना ध्यान रखना है कि ससुराल पक्ष के जो लोग हैं, आपके संबंध उनके साथ खराब ना हो जाए, इतना ध्यान रखिएगा। वाणी की विनम्रता और स्वभाव में नम्रता आपको बनाए रखनी बहुत ज्यादा जरूरी है। विद्यार्थियों को मेहनत का फल मिलने वाला है। लव पार्टनर के साथ समय व्यतीत करने का मौका मिलने वाला है। यह मौका हाथ से न जाए, किस्मत आपकी चमक जाए, इसके लिए मेहनत आपको खुद करनी होगी। इसके लिए जिंदगी में बाधाओं से आपको खुद को लड़ना होगा, तभी आप एक सफल इंसान बन पाएंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, आप किसी भी कार्य योजना को पूरा करने में कर्मचारी जो आपके आसपास वाले हैं, उनका बहुत अच्छा सपोर्ट आपको मिलेगा। भूमि भवन के क्रय विक्रय या प्रत्यक्ष संपत्ति से जुड़ा अदालत में अगर कोई भी फैसला चल रहा था तो इस समय फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। लेकिन आपको अपना हर निर्णय शुभ चिंतकों की सलाह से लेना है। साथ ही साथ दोस्तों, अविवाहित लोग जो कि काफी समय से तरस रहे थे शादी का लड्डू खाने के लिए, ऐसे लोगों की भी बात बनने वाली है। भोले बाबा इनकी भी सुनने वाले हैं। अगर आप भी एक लोटा जल शिवलिंग पर रोजाना घर से ले जाकर के चढ़ाते हैं तो अब आपका काम भी बनेगा, आपकी मनोकामना भी जरूर पूर्ण होगी। अब जीवन में छोटी मोटी दिक्कत देखिए बनी रहती है। आपकी एक बहुत बेकार आदत है कि आप हमेशा सुख चाहते हैं। जीवन में हमेशा सुख हो यह संभव नहीं है, और जीवन में हमेशा दुख हो यह भी संभव नहीं है। सुख और दुख एक तराजू के दो हिस्से हैं जो हमेशा संतुलन में बने रहते हैं। कभी भी ज्यादा दुख नहीं होगा, कभी भी ज्यादा सुख नहीं होगा, और यही जीवन का नियम है, क्योंकि अत्यधिक सुख की वजह से भी इंसान घमंड में चला जाता है और अत्यधिक दुख की वजह से भी इंसान मोटिवेट डिप्रेशन में चला जाता है। तो भगवान को पता है कब किसके साथ क्या करना है। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपको जीवन पथ पर अग्रसर रहना है और आगे बढ़ते रहना है। आपके सोचे हुए सभी काम समय पर पूरे होंगे, जिससे आपके भीतर गजब का उत्साह बना रहेगा। किसी भी कार्य योजना को पूरा करने में कर्मचारियों का पूर्ण सहयोग आपको मिलने वाला है। बहुप्रतीक्षित चीजों की प्राप्ति से घर में खुशियों का माहौल रहेगा। आईटी, मेडिकल और मेजर मैनेजमेंट के छात्र से शुभचिंतक आपके बहुत बढ़ने वाले हैं और लोग आपको तरह तरह की सलाह देने वाले हैं। अब आपको भी मूर्खों की तरह हर सलाह को नहीं मानना है या अपने मन को भटकने नहीं देना है। जो आपका दिल कह रहा है आपको वही करना है। शुभता और सौभाग्य को लेकर यह समय आ रहा है, जिससे कि समाज में आपका मान सम्मान काफी बढ़ जाएगा। ट्रांसफर या प्रमोशन की चाह भी पूरी हो सकती है। यदि आप रोजी रोजगार के लिए प्रयासरत हैं तो मनचाही नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है।
प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जुटे विद्यार्थियों को काफी मनचाही सफलता यहां पर प्राप्त हो सकती है। मौका अच्छा है। मौके पर अगर चौका मारा गया तो किस्मत बदलते देर नहीं लगेगी। बस इतनी बात हमारी ध्यान रखिएगा। अब हम आपको ग्यारस के दो उपाय बताने जा रहे हैं। ये दोनों ही उपाय आपकी जिंदगी को बदल देंगे, इस बात की तो गारंटी है। जिसमें सबसे पहला उपाय जरा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को एकादशी का व्रत करना है, क्योंकि जाने अनजाने में जो हमसे पाप हो जाते हैं, जिनके बारे में हम नहीं जानते, छोटे मोटे जो भी पाप, उन सभी का यहां पर पश्चाताप एकादशी के व्रत से हो जाता है। अब उपाय की अगर बात करें तो एक नारियल को थोड़ा सा काट कर उसमें बूरा जो खोपरे का बुरा होता है वो और देसी घी मिलाकर के आपको भर देना है। फिर वापस इस नारियल को बंद कर देना है और किसी ऐसे स्थान पर मिट्टी में थोड़ा सा नीचे इसे गाड़ देना है जहां आसपास चींटियों के बिल हो। जैसे चींटियां उस घी, पीले बोरे और नारियल को खाएगी, वैसे वैसे आर्थिक समस्या जो आपकी सता रही थी सही हो जाएगी। मित्रों, ग्रह स्थिति या बहुत अच्छी बनी हुई है, सब कुछ आपके पक्ष में धीरे धीरे ही सही, लेकिन होता हुआ नजर आ रहा है। फिर भी लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी है। और हां मित्रों, पति पत्नी एक दूसरे का सम्मान करें, क्योंकि मित्रों कहते हैं कि अपने पति पत्नी के बीच के संबंध शुक्र ग्रह से संबंध रखते हैं। यदि शुक्र ग्रह अच्छा रहेगा तो जीवन में अपार सुख शांति की और धर्म की भी प्रताप होगी। मित्रों, पति पत्नी एक दूसरे का सम्मान करें, इससे घर में शांति रहेगी और प्रेम प्रसंग में भी नजदीकी ए रहेगी। जोड़ों का दर्द या कोई पुरानी परेशानी फिर से शुरू हो शक्ति है और गैस्ट्रिक चीजों का सेवन बिल्कुल ना करें। मित्रों, बता देते हैं कि कुछ बातें आपके मन के विरुद्ध हो शक्ति है, उन बातों का सामना आपको करना पड़ सकता है, उन बातों को जानना आपके लिए जरूरी हो सकता है। फिर भी अपने निश्चय पर डेट रहने की संभावना में है। तय की गई योजनाओं पर कम करना आपके लिए संभव हो सकता है। मित्रों, काम करें, फल की इच्छा ना रखें। आपके पर्यटन सफलता दिल सकते हैं। हालात में बदलाव हो सकता है। मित्रों, विदेश में कम का विस्तार करना आपके लिए संभव हो सकता है और आपके द्वारा चुने गए पार्टनर के लिए कई लोग विरोध कर सकते हैं। सर दर्द की समस्या बढ़ेगी। आपको मित्रों बता देते हैं कि इस वक्त शांति से जीवन को व्यतीत करना ही ज्यादा भाग दौड़ नहीं करनी है, क्योंकि फायदेमंद तो ग्रह स्थितियां बन ही रही हैं। अपने काबिलियत दिखाने का सही समय ले सकते हैं, फायदा होने के योग्य हैं और बच्चों की उपलब्धि से घर में प्रसन्नता रहेगी। हां, खर्च बढ़ेंगे, लेकिन कोशिश करेंगे तो कटौती कर सकते हैं। गुस्से को अपनी ताकत बनाएं, अपने कमजोरी नहीं, क्योंकि जो इंसान को पिताकत बना लेट है वह जीवन में सफल हो जाता है।
ऊर्जा बचे और इसका सकारात्मक इस्तेमाल संगीत करेंगे। इसी वजह से तनाव भी बढ़ सकता है और बिजनेस में तरक्की के मौके मिलेंगे। किसी अनुभवी से आपको जो मदद चाहिए थी वह मदद मिलेगी और नई शुरुआत की संभावना भी इस वक्त बैंड रही है। मित्रों, पारिवारिक समस्या को लेकर जीवन साथी से विवाद हो सकता है, लेकिन आप समझदारी से परिस्थितियों को संभल भी लेंगे और परिवार के किसी बड़े की सेहत को लेकर चिंता होगी, अस्पताल भी जाना पड़ सकता है। अचानक से और भरपूर नींद ना लेने से आपको थकान हो सकती है। आपको नींद लेने की मित्रों जरूर है और आपको हिदायत दी जाती है। अनजाने डर की वजह आपके ऊपर है। वह भाई किस बात का है, खुद में बदलाव करने की कोशिश करनी पद शक्ति है, क्योंकि अगर आप खुद में बदलाव करेंगे तो भाग्य के कम आप मित्रों बादल सकते हैं। अपने आप को मांस, उनके लिए प्रतिशोध की भावना ना रखें। फिलहाल क्रोध से बचाना होगा और कम से संबंधित चिंता आपको हो शक्ति है। अपने कम को सफल बनाने के लिए कई लोगों से मदद आपको मिल शक्ति है। अपनी गलतियां का एहसास होगा, इस वजह से रिलेशनशिप में सही बदलाव भी हो सकता है। मित्रों, आपको गलतियां छुपाने नहीं है। यदि आपने कुछ गलतियां की है तो उन गलतियां को मानने की सलाह आप खुद ही जाती है, किसी से बहस में नहीं पादना है। घरेलू सुख सुविधा की चीजों को खरीदने में मित्रों खर्चा बढ़ेगा। अब आप कमाते किसके लिए? परिवार के लिए कमाते हैं, तो परिवार पर खर्चा करने के बड़े में इतना क्या सोचना मित्रों। आपके लिए परिवार की खुशी मेन रखिएगी। बीजी रहने के बावजूद सामाजिक और धार्मिक के मौन के लिए समय निकाल लेंगे। इससे सम्मान बढ़ेगा और समय के हिसाब से अपने व्यवहार और रोते में बदलाव लाइन दूसरों की बटन में ना आकर सोच बूझ से कम ले, वरना किसी से आपका विवाद हो सकता है। इस करण कोर्ट के चक्कर भी लग सकते हैं मित्रों, क्योंकि अब जो उस समय आ रहा है वह आपके लिए बढ़िया परिणाम लेकर आ रहा है। आपको बता दें कि दाम्पत्य संबंधों में अहम की वजह से यदा कदा तनाव की स्थिति रह सकती है, परंतु समय रहते इस स्थिति भी संभल जाएगी। और आपको बता दें कि स्वास्थ्य के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही न बरतें। छोटी मोटी परेशानियां जीवन में बनी रहती हैं तो आएगी और जाएगी, यही जीवन का चक्र है। मित्रों, ग्रह स्थिति बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। आप अपने किसी कमजोरी को दूर करने का प्रयास करेंगे, इस सफल भी रहेंगे और कोई मन वांछित काम पूरा होने से मन में सुकून और खुद भी रहेगी। यदि बात करें विद्यार्थियों की पूर्ण, तो विद्यार्थियों और युवा वर्ग अपने पढ़ाई करियर पर फोकस रखें, क्योंकि आपका ध्यान विचलित हो रहा है। इधर उधर की बातों में ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। ऐसा करना आप अपने करियर के साथ खिलवाड़ करने के बराबर है। ऐसा ध्यान रखिए मित्रों कि आपकी अपनी जिंदगी है, आपको बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं करनी है। यदि जीवन में सफल होना है तो पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। पढ़ाई आपका करियर चुना करेगी। आलमपुर मौज मस्ती में भी आपको समय नष्ट नहीं करना है, क्योंकि यह समय अपनी क्षमताओं और योग्यताओं का भरपूर उपयोग करने का है।
आपको गुस्से और युगों की वजह से अपने बनते काम भी बिगड़ हुए नजर आ रहे हैं, इसलिए गुस्से और युगों पर अपना कंट्रोल रखना बहुत जरूरी है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो मित्रों, आपको कार्य क्षेत्र में व्यवस्था अपने संबंधित निर्णय खुद ही लेने पड़ेंगे और मशीनरी, स्टाफ आदि से जुड़ी छोटी मोटी समस्याएं भी टूट सकती हैं, परंतु आप अपने गंभीरता और संजीदगी से इनका समाधान भी पाने का प्रयास करेंगे। आज आपको अपने बिजनेस पर ध्यान देना होगा, अन्यथा आपको नुकसान होने की संभावना है। आपको नौकरी में तरक्की मिल सकती है। जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं वह आज किसी संस्था से जुड़ सकते हैं। टेक्निकल क्षेत्र से जुड़े लोगों को कोई बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। आपको अपने किसी काम को लेकर भाग दौड़ अधिक करनी होगी, तभी वह पूरा होता दिख रहा है। आपकी माताजी से आप किसी बात को लेकर जिद ना करें। आप सामाजिक कार्यक्रमों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। साथ ही दोस्तों लिए वीडियो के अंत में कुछ सावधानियां भी हम आपको बताने वाले हैं, ध्यान से सुनना दोस्तों।